शहर के मध्य स्थित लुचकी तालाब के प्रदूषित पानी से बीमारी एवं चर्म रोग फैलने के खतरे को देखते हुए शहर विधायक ने संज्ञान में लिया है। लुचकी तालाब पहुंचकर नागरिकों से चर्चा कर लिया तालाब का जायजा और कहा कि 11 करोड़ की लागत से जल्द होगा जल संवर्धन हेतु तालाबों का कायाकल्प।
दुर्ग छत्तीसगढ़ मंच के अध्यक्ष ईश्वर सिंह राजपूत ने शहर के बीच स्थित लुचकी तालाब के प्रदूषित सड़न युक्त पानी को बदलने की मांग विधायक अरुण वोरा, महापौर धीरज बाकलीवाल व निगम आयुक्त से की थी। साथ ही उक्त तालाब में गंदे पानी से बीमारी फैलने का खतरा बना हुआ है, जिससे चर्म रोग जैसी बीमारी की शिकायत लगातार मिल रही थी, जिस पर ग्रैंड एशियन न्यूज़ ने शहर की जनता के हित में प्रमुखता से समाचार दिखाया था। इसके चलते दुर्ग शहर विधायक अरुण वोरा ने मिली जानकारी को संज्ञान में लेते हुए लुचकी पारा तालाब का जायजा लिया और नागरिकों को हो रही इस समस्या के बारे में जाना। गौरतलब है कि वरिष्ठ कांग्रेस विधायक अरुण वोरा ने सोमवार को शिक्षक नगर लुचकी पारा वार्ड का सघन दौरा करते हुए नागरिक समस्याओं का जायजा लिया। नागरिकों ने बताया कि लुचकी तालाब का पानी बेहद प्रदूषित हो चुका है। तालाब के पानी में निस्तारी करने से लोगों को चर्म रोग हो रहा है। नागरिकों ने तालाब की सफ़ाई फ़ौरन करने की मांग की। वोरा ने नागरिकों को आश्वस्त करते हुए कहा कि इसके लिए आवश्यक पहल की गई है। निकाय मंत्री से चर्चा के दौरान शहर के आठ तालाबों के संरक्षण, संवर्धन, सौंदर्यीकरण एवं गहरीकरण के कार्यों के लिए 11 करोड़ रुपए की बड़ी राशि जारी करने के लिए सैद्धांतिक सहमति प्राप्त हो चुकी है। इस दौरान वोरा ने नगर निगम कर्मचारियों से कहा कि आठ तालाबों की सफ़ाई और सौंदर्यीकरण कार्य के लिए कुल 11 करोड़ रुपए का प्रस्ताव तत्काल तैयार कर शासन स्तर पर भेजा जाए। लुचकी तालाब के लिए 50 लाख रुपए का प्रस्ताव शासन से मंजूर कराते हुए तालाब सफ़ाई सहित आवश्यक कार्य फ़ौरन कराए जाएँगे। इसके लिए विधायक वोरा ने नागरिकों से अन्य समस्याओं के बारे में भी जाना। जिस तरह से शहर के लोगों को तालाब के गंदे पानी से परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, इसकी जानकारी लगते ही शहर विधायक ने गंभीरता दिखाते हुए तालाबों का जायजा लिया। अब देखना होगा कि बारिश से पूर्व क्या कार्य हो पाएगा, क्या तालाब का पानी निकाला जाएगा। दुर्ग से ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए Naseem Faruki की रिपोर्ट।